नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? देखिए, बढ़िया सा एक पोंचो लेकर आज हम आए हैं, Croshiya से बना हुआ मीडियम साइज का ये पोंचो है। बनाने में बेहद ही आसान है। ये वाला पोंचो थ्री प्लाई ऊन का एक्स्ट्रा लार्ज साइज का है। बेहद ही हल्का वजन इसका और देखने में बहुत खूबसूरत है। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। जहाँ पर ये झालर लगी है, यहाँ से हमको ये अपना पीस शुरू करना है और उसके बाद इसको हम ऊपर ले जाते हैं और उसके बाद ये दो पीस बनाकर ये पोंचो बनाया जाता है। और अभी हम ये वाली पतली ऊन है, थोड़ी थ्री प्लाई की मशीन की जो ऊन होती है ये वो है। और अभी हम जो सैंपल बना रहे हैं ये हमने ब्राइलोन ऊन ली है। ब्राइलोन ऊन भी पतली होती है और Croshiya के लिए काफ़ी ठीक रहती है। तो दोहरी ऊन लेकर हम पहले चेन बनाएंगे। जितना भी हमको ये चौड़ा रखना है, इससे हमको थोड़ा कम चौड़ा रखना है। ये एक्स्ट्रा लार्ज साइज का पोंचो है तो हम थोड़ा छोटे साइज का पोंचो बना रहे हैं, तो उसके लिए पहले हम डबल ऊन से चेन बना लेंगे। इस तरह से ये हमने डबल ऊन ली और साढ़े तीन M M, three point five M M Croshiya hook से हम ये चेन बना रहे हैं। ये हमारी चेन बन गई है। अब हम एक ऊन को तोड़ देंगे, सिर्फ अकेली एक ऊन से हम आगे का काम शुरू करेंगे। सिंगल ऊन से तीन चेन हमने बनाई और ये जो दूसरी ऊन है इसको हमने काट दिया। ये तीन चेन जो हैं ये एक डबल Croshiya या एक चावल के बराबर हमने मान लिया। अब उसके बाद हम साइड में नौ, नाइन टाइम्स डबल Croshiya बनाएंगे। एक एक चेन में एक एक डबल Croshiya बनाने से आराम से वो एकदम कोई झोल नहीं आता है और वो ठीक बैठता है। ये हमने टोटल अब हमारे ये दस चावल या दस डबल Croshiya हो गए। अब उसके बाद एक चेन ली हमने और नीचे भी एक चेन छोड़ दी और अगली चेन में एक ही जगह में दो डबल Croshiya बनाए। उसके बाद फिर एक चेन ली, नीचे एक चेन छोड़ दी और फिर से दो डबल Croshiya एक ही जगह में बनाए। इस तरह से हमको ये चार बार फोर टाइम्स हम बनाएंगे। एक चेन ली और ये अभी हम थर्ड टाइम बना रहे हैं, एक ही जगह से दो डबल Croshiya, फिर से एक चेन ली, नीचे एक चेन छोड़ के अगली चेन में एक ही जगह से दो डबल Croshiya. ये देखिए, तो ये वाला यहाँ पर ये पतली ऊन है, पांच बार बनाया है, फाइव टाइम्स, हम ना यहाँ पर फोर टाइम्स बना रहे हैं। उसके बाद ये जो हमारा पाइनएप्पल स्टिच है इसको हम बनाएंगे। इसके लिए अभी हम जो शुरुआत है हमारी पहली लाइन, चार चेन ली हमने, फोर चेन लेकर, और नीचे हम देख लेंगे ये जहां तक आ रहा है वहां पर आकर हमने एक डबल Croshiya, उसके बाद बीच के लिए तीन चेन है ये, और उसके बाद नीचे दो या एक चेन छोड़कर जहां भी ये देखिए बिना ऐसे सीध में आ जाए वहां पर हमने ये बनाया। यहाँ पर हम ये वाला पाइनएप्पल स्टिच शुरू करेंगे अपना, फिर उसके बाद साइड के चार चेन, और जो ये वाले हमारे यहाँ पर जैसे बनाया है आगे की तरफ भी हमको वही बनाना है। तो यहाँ पर आकर हम फोर टाइम्स फिर एक ही जगह ये हमने एक डबल Croshiya, दूसरा डबल Croshiya, एक चेन, फिर रिपीट, यही हमको फोर टाइम्स बनाना है। ये वाली जगह जो पाइनएप्पल स्टिच वाली है ये हमको जो अभी हम छोटा सैंपल बनाएंगे, मतलब पोंचो जो हम छोटे साइज का बना रहे हैं, उसमें हम ये तीन पाइनएप्पल स्टिच की लाइन लेकर जाएंगे। एक तो हमारी जगह बन गई, अब हम दूसरी जगह बना रहे हैं, फिर से हम चार चेन ली हमने, और उसके बाद ये हमने यहाँ पर आकर एक डबल Croshiya, फिर तीन चेन, फिर दूसरा डबल Croshiya, और फिर उसके बाद चार चेन, और अब हम ये वही एक ही जगह पे जो दो डबल Croshiya निकाल रहे हैं वो चार बार बनाएंगे, एक चेन। तो इस तरह से ये हमको पहली लाइन दोहरानी है। ये पहली लाइन हमारी पूरी हो गई। साइड में हमने दस चावल या दस डबल Croshiya जैसे राइट साइड में थे वैसे ही लेफ्ट साइड में बनाए हैं। तो दूसरी लाइन अब हम शुरू कर रहे हैं तीन चेन लेकर। ये हमारा एक डबल Croshiya या चावल है। उसके बाद हमें नाइन, नौ चावल और बनाने हैं, हर एक के ऊपर, प्रत्येक के ऊपर एक एक बनाना है। ये हर बार ऐसे ही होगा, मैं आगे ये नहीं दिखाऊंगी, वीडियो बहुत बड़े हो जाते हैं। अब इसके बाद फिर से एक चेन लेंगे हम, और ये जो हमारे दो डबल Croshiya एक ही जगह थे इसके बीच में से हमको फिर से दो बनाने हैं। ये भी हमको पूरे में इसी तरह से दोहराना है, एक चेन, और ये जो यहाँ पर एक है बीच में थोड़ी सी जगह, इसमें दो चावल, ये भी हम आगे नहीं देखेंगे, ये आपको अब समझ में आ गया है क्योंकि वीडियो हम नहीं चाहते कि बहुत लंबा हो। तो ये पूरे पीस में इसी तरह से चलेगा। जो मेन डिज़ाइन की बात है वो ये पाइनएप्पल स्टिच जो है यहाँ, इसको हम एक बार समझेंगे। ये एक बार हमने कर लिया। अब यहाँ पर हमको तीन चेन लेनी है। फर्स्ट टाइम हमने फोर चेन ली थी, चार, अभी यहाँ तीन चेन लेंगे और ये जो गैप है इसके अंदर हमको आठ बार एट टाइम्स डबल Croshiya या चावल भरना है। जैसे राइट साइड में तीन चेन ली थी वैसे ही लेफ्ट साइड में तीन चेन लेंगे और ये वही हमको दोहराना है। दो दो डबल Croshiya इसके अंदर बनाने हैं। फिर यहाँ पर आकर हम उसी तरह तीन चेन लेकर यहाँ पर आठ चावल भरेंगे और फिर तीन चेन लेकर इनके ऊपर यही दोहराना है। बीच में बस पाइनएप्पल स्टिच को हमें बनाना है। लास्ट में हमको दस चावल या दस डबल Croshiya बनाने हैं। थर्ड रो में ये सब हमने दोहरा लिया, यहाँ पर हम आ गए। अब इस बार हम दो चेन ले रहे हैं यहाँ, और ये जो हमने आठ डबल Croshiya या चावल बनाए थे, आठ के ऊपर हमको फिर से आठ बनाने हैं। हर एक के ऊपर एक एक लेंगे। यहाँ पर ये जो दो वी जैसा जो होता है उसमें से लेते हुए आठ के ऊपर आठ बनाएंगे। लेफ्ट साइड में फिर दो चेन लेकर बाकी जो हमारा सारा डिज़ाइन है वो उसको हम दोहराएंगे। उल्टी तरफ लेफ्ट साइड में जब हम ये दस किनारे वाले चावल बना रहे हैं तो दसवां चावल हम यहाँ बना लेंगे। ये जो तीन चेन की जगह बनती है हमारी उसमें हम बनाएंगे। फिर ये तीन चेन लेकर हम मुड़ेंगे और हम इस तरह से ये बनाते हुए जा रहे हैं। अब फोर्थ रो आई हमारी, तो देखिए यहाँ पर हम फिर से दो चेन लेंगे और ये जो हमारे आठ हैं, आठ के ऊपर हमको छः, सिक्स बनाने हैं। पहला वाला हमने छोड़ दिया और उसके बाद हमको छः डबल Croshiya बनाने हैं। एक के ऊपर एक, राइट साइड में एक छोड़ देंगे और लेफ्ट साइड में एक को छोड़ देंगे। ये हमने छः बना लिए चावल और फिर लेफ्ट साइड में दो चेन बनाकर आगे का अपना डिज़ाइन उसी तरह से दोहराएंगे। वो तो सेम है हमारा, पूरा नीचे से लेके लास्ट तक वो सेम ही जाएगा ये वाला जो डिज़ाइन है। अब देखिए फिफ्थ रो में इस स्टिच को, ये जो पाइनएप्पल स्टिच है यहाँ पर आए हम। अब हमें यहाँ पर तीन चेन लेनी है, थ्री चेन्स लेकर, और ये छः के ऊपर हमको चार बनाने हैं। इसको छोड़ देना है, इसको छोड़ देना है और बीच में हमको चार चावल बनाने हैं।
एकदम आसान ये डिज़ाइन है। लेफ्ट साइड में फिर से हमको तीन चेन लेनी है और ये जो हमारे दो चावलों की जगह है इसके ऊपर बाकी आगे सारा डिज़ाइन इसी तरह से दोहराना है। ये हमारा इस तरह से ये बनता जा रहा है। एक पाइनएप्पल स्टिच है ये हमारा, ये दूसरा है, ये तीसरा है। तो इसी तरह से ये हम दोहराएंगे आगे। अब ये हम सिक्स्थ लाइन पर आ गए, छठी लाइन है हमारी। यहाँ पर हम फिर से चार चेन बनाई हमने। अब यहाँ बीच में दो चावल या दो डबल Croshiya बनाएंगे। उसी तरह से साइड के एक एक को छोड़ दिया और बीच में हमने दो बना लिए। फिर लेफ्ट साइड में फिर से हम चार चेन बनाएंगे और आगे का डिज़ाइन हम दोहराएंगे। ये हमारा एक क्लस्टर या एक पाइनएप्पल हमारा पूरा हो गया है, लेकिन अभी हमें दूसरा शुरू करना है, वो हम समझेंगे। अब देखिए यहाँ पर हम आ गए। अब हमको नया एक शुरू करना है, तो हम यहाँ पर चार फोर चेन ली हमने और ये दोनों जो डबल Croshiya या चावल है इसके राइट साइड में हमने एक डबल Croshiya या चावल बनाया और फिर तीन चेन ली जैसे हमने पहले शुरुआत करी थी, और फिर यहाँ पर एक डबल Croshiya बनाया और फिर चार चेन लेकर ये जो हमारा दो चावल के ऊपर दो चावल वाला डिज़ाइन है, एक चेन और दो चावल के ऊपर दो चावल, तो इस तरह से यहाँ पर ये हमने अब नया शुरू कर दिया। ये पहली लाइन हो गई जो ये पहली लाइन थी, और आगे हमने जैसे ये बनाया है इसी तरह से आगे हम बनाते हुए जाएंगे। ये एक जैसे हमको दो पीस बनाने हैं। ये एक पीस हम ये बना रहे हैं, दूसरा पीस ये हम बना रहे हैं। एक बराबर चौड़ाई और एक बराबर लंबाई के ये दो पीस बनेंगे। देखिए ये हमारा दो पाइनएप्पल पूरे हो गए हैं, तीसरा हमने शुरू कर दिया है।
ये लगभग 21 इंच बाई 32 इंच, 21 इंच इंटू 32 इंच के ये दो पीसेस हमने एक समान एक जैसे बना लिए हैं। मैंने आपको पहले भी बताया था कि ये दो पीसेस एक जैसे बनेंगे और उनको फिर हम जॉइन करते हैं, जोड़ते हैं, जिससे हमारा आसान सा पोंचो सुंदर सा बनकर तैयार हो जाता है। ये देखिए अब ये हमने उसको रखा है। अगर आप इसको समझ पाएं, मैं और भी आपको समझाने की कोशिश करूंगी कि ये किस तरह से रखा गया है। यहाँ पर आप एक जॉइंट देख पा रहे हैं, ये देखिए इस तरह से ये हमने हटाया और जो दूसरा पीस अभी नीचे रह गया है उसमें भी ऊपर लगभग 4-5 इंच का एक फोल्ड है।
ऐसे फोल्ड देकर दूसरा पीस वहां रखते हैं जहां पर सलाइयां दिखाई दे रही हैं, वो सिला जाएगा, वो पीस वहां पर सिला जाएगा। और जो ऊपर का पीस है वो हमारी नेक। देखिए अब ये जहां पर दोबारा सलाई दिखाई दे रही है यहाँ पर हमको सिलना है। दो जगह सिर्फ इसको सिलना होता है। और ऊपर जो वी बना है वो हमारा गला है। बहुत ही आसान, एक बार आप फिर से देख लीजिए। ये इस तरह से ये रखा है पीस और ये ऊपर नेक बन जाती है। थोड़ा थोड़ा दोनों को फोल्ड करते हैं और बाकी को सिलना है। सुंदर सा पोंचो बनकर तैयार है। नीचे झालर लगा दीजिए चारों तरफ। झालर काफी पास पास लगाइए। पांच ऊन लेकर जो मुड़कर दस ऊन हो जाएंगी, उतनी बड़ी झालर जो है, उतनी मोटी झालर काफी अच्छी रहती है। झालर कैसे लगाएं इसके वीडियोस आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक ज़रूर देखें और सुंदर सी झालर लगाएं। अच्छा सा ये पोंचो बनाएं। चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी का धन्यवाद।
चैनल सब्सक्राइब कर लिया है ना? मित्रों के साथ शेयर भी करिएगा। एक बार फिर से आपका बहुत बहुत धन्यवाद।